हेलो बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है द्रोण स्कूल में। आज के इस वीडियो में हम लोग ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करने वाले हैं जो नवोदय विद्यालय के एंट्रेंस एग्जाम में और sainik school के एंट्रेंस एग्जाम में लगातार पूछे जाते हैं और इस बार भी जरूर पूछे जाएंगे। तो ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ढंग से देखो, मैंने शॉर्ट ट्रिक बताया हुआ है, प्रॉपर मेथड बताया हुआ है, एक एक पॉइंट स्टेप बाय स्टेप सारे डाउट्स आपके मैंने क्लियर किए हुए हैं। तो मेक श्योर आप वीडियो को पूरा देखिए। नवोदय विद्यालय की या फिर sainik school की तैयारी कर रहे हैं तो द्रोण स्कूल का ऐप जरूर से डाउनलोड करें। वहां पे हमारा अर्जुन बैच चल रहा है जो कि नवोदय विद्यालय के लिए है और sainik school के लिए भी कोर्स हमारे ऐप पे है। प्ले स्टोर से जाकर के आप द्रोण स्कूल का ऐप डाउनलोड कीजिए, D R O N S C H double L search करना, द्रोण स्कूल का ऐप डाउनलोड करना और वहां से बैचेस में एनरोल करके आप नवोदय विद्यालय की या फिर sainik school की तैयारी अपनी स्टार्ट कर सकते हैं। सो फिलहाल अभी इस वीडियो को देखो और एंजॉय करो। किसी संख्या का दो बटे तीन भाग क्या कह रहा है, किसी संख्या का दो बटे तीन भाग अड़तालीस है तो पांच बटे चार भाग क्या होगा। Two by three part of a number is forty eight, what will be its five by four part. Important question की कॉपी में लिख लेना बेटा। किसी संख्या की का दो बटे तीन भाग भाग कह रहा है अड़तालीस है, तो मान लो अपने को संख्या नहीं पता है, तो संख्या है एक्स, एक्स का दो बटे तीन भाग मतलब एक्स गुणे दो बटे तीन करेंगे। जब भी किसी का कोई पार्ट पूछ रहा हो तो एक्स का दो बटे तीन भाग कितना दिया हुआ है, अड़तालीस दिया हुआ है। कितना दिया हुआ बेटा, अड़तालीस दिया हुआ है। तो अगर हमें वो संख्या निकालनी है कि कौन सी संख्या है, तो एक्स का दो बटे तीन में गुणा हुआ है, दो बटे तीन इधर जाएगा तो भाग हो जाएगा, तो एक्स अड़तालीस भागा दो, दो बटे तीन है ना, यानी कि अड़तालीस गुणे तीन बटे दो हो जाएगा, अड़तालीस गुणे तीन बटे दो। या फिर डायरेक्ट आप ऐसे कर सकते हो, यहाँ पे दो बटे तीन का गुणा हुआ है तो इसको पलट करके यहाँ पे तीन बटे दो का गुणा कर देंगे, डायरेक्ट कर सकते हो, ठीक है। अब देखो, अब यहाँ पे क्या आ रहा है, दो यानी कि चौबीस, चौबीस तिया बहत्तर, यानी कि x की वैल्यू क्या होगी बहत्तर, चौबीस तिया बहत्तर, x की वैल्यू बहत्तर आ गई, x की वैल्यू बहत्तर आ गई। लेकिन बहत्तर हमारा आंसर नहीं है, हमसे पूछ रहा है कि जो नंबर है ना उसका फाइव बाई फोर पार्ट निकालो, यानी कि बहत्तर का बहत्तर का फाइव बाई फोर पार्ट अपने को निकालना है, five by four part, five by four part अपने को बहत्तर का निकालना है। देखो बेटा, तो क्या करेंगे, चार से काटेंगे तो चार एकम चार, चार बटे बत्तीस, यानी अट्ठारह चौक बहत्तर हो गया, और अट्ठारह पंजे नब्बे, ऊपर ऊपर नब्बे आ गया, यानी कि हमारा आंसर क्या आ गया बेटा, ninety is the correct answer. Yes, option B is the correct answer. ठीक है, क्या बात आ रही समझ में? नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखो, अच्छा, अब इसी क्वेश्चन को करने का मैं एक और तरीका तुम्हें बता, बताता हूं। तरीका यह है कि जैसे अपने को क्या पार्ट दिया हुआ है, टू बाई थ्री पार्ट दिया हुआ है, ठीक है ना, वो क्या है अड़तालीस है, तो अड़तालीस कितने पार्ट की वैल्यू है, टू बाई थ्री पार्ट की वैल्यू है, तो पलट करके गुणा कर दो तो वो नंबर आ जाएगा, पलट करके गुणा कर दो तो वो नंबर आ गया, ठीक है। अभी फाइव बाई फोर पार्ट निकालना है तो गुणे फाइव बाई फोर कर दो, बस सिंपल सा आपका एक ही लाइन में आंसर आ गया। देखो यहाँ पे शॉर्ट ट्रिक गुरुजी का जंतर याद रखना कि जो पार्ट दिया हुआ है उसको पलट करके गुणा कर दो और जो पार्ट चाहिए उसको सीधा सीधा गुणा कर दो, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये चार दूनी आठ हो गया, चार दूनी आठ और आठ छह के अड़तालीस। देखो चार दूनी आठ और आठ का भाग छह में दे दिया, आठ छह अड़तालीस, ठीक है। अब यहाँ पे देखो छह त्रिक अट्ठारह, अट्ठारह पच्चीस नब्बे, सीधा सीधा नब्बे हमारा आंसर आ गया कि नहीं आ गया, आ गया कि नहीं आ गया? Yes, ninety is the correct answer. Let's move to the next question. अरे क्या बात करते हो, four by nine divided by आठ बटे तीन नहीं कर सकते क्या? भाग तो मैंने आपको बताया ना क्या करना है, चार बटे नौ बेटा गुणा करके तीन बटे आठ ये हो जाएगा, कर लोगे ना, ये तीन थ्री का नौ और ये चार दूनी आठ, यानी कि एक बटे ये तीन दूनी छह हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसका मान बताना है। अरे भाई साहब बारह सही तीन बटे चार है और भागा एक सही उन्नीस बटे बत्तीस है, तो बारह चौके, ये देखो बारह चौके अड़तालीस, अड़तालीस प्लस तीन इक्यावन, इक्यावन बटे चार हो गया, एंड डिवाइडेड बाई ये बत्तीस एक कम बत्तीस, बत्तीस इक्यावन बत्तीस और बत्तीस प्लस उन्नीस कितना हो जाएगा, इक्यावन हो गया, यानी कि इक्यावन बटे बत्तीस, इक्यावन बटे बत्तीस। देखो अब इसको बराबर में अगर करोगे तो इक्यावन बटे चार और गुणा कर देंगे और इसको पलट देंगे तो बत्तीस बटे इक्यावन, बत्तीस बटे इक्यावन, इक्यावन से इक्यावन तुम्हें तो जाना होगा, तुम तो गए, और ये चार बटे बत्तीस यानी कि हमारा आंसर आ गया आठ। सीधा सीधा हमारा आंसर कितना आ गया बेटा, आठ आ गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखो देखो अगला क्वेश्चन क्या कहता है, क्या कहता है अगला क्वेश्चन, चार बटे नौ में किस भिन्न का भाग किया जाए कि भागफल इतना आ जाए। By what fraction should should four by nine be divided so as to obtain quotient two by three, यानी कि चार बटे नौ हमें दिया हुआ है, किस भिन्न से भाग किया जाए नहीं पता भाई साहब, तो हमने x से भाग कर दिया, ठीक है। कितना आना चाहिए, दो बटे तीन आना चाहिए, जैसा क्वेश्चन कहते जा रहा है भाई साहब करते जाओ, तो आंसर अपना दो बटे तीन आ गया, ठीक है। अब देखो, अब x का यहां पे भाग हो रहा है बेटा, तो x का इधर जाएगा तो गुणा हो जाएगा, है ना, तो चार बटे नौ को इधर ही रखो और ये अब सुनो चार बटे नौ को इधर ही रखो, दो बटे तीन गुणे x कर लो, ऐसे कर लो, ठीक है। अब यहां पे देखो दो बटे तीन का इधर गुणा हो जा रहा है, हो रहा है तो इधर भाग हो जाएगा, इधर आएगा तो, तो यहां पे देखो चार बटे नौ ये ऐसे ही रखो और डिवाइडेड बाई यानी कि भागा कर दो दो बटे तीन, ठीक है, बराबर x कर दो, ये भाग है तो यानी कि गुणा करके इसको पलट देंगे तो तीन बटे दो हो जाएगा बराबर x बराबर x, और x की ही तो वैल्यू निकालनी है हमें, संख्या ही तो प्राप्त करनी है, x की वैल्यू निकालनी है। तो x बराबर देखो क्या हो रहा है, ये दो दूनी चार तुम तो गए और तीन थ्री के नौ, यानी कि दो बटे तीन। देखो हमारा आंसर आ रहा है बेटा दो बटे तीन, दो बटे तीन बराबर x, दो बटे तीन बराबर x, ये हमारा सही आंसर आ गया है ना। तो अपना आंसर है ए ऑप्शन। तो भाई कैसी लगी वीडियो कमेंट सेक्शन में अभी के अभी लिख करके बताओ कि पॉइंट्स तुम्हें सारे समझ में आया कि नहीं, क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं। शॉर्ट ट्रिक अगर पसंद आई हो तो वाह गुरुजी वाह कमेंट में स्पैम कर देना, मजा ही आ गया, लिख देना कमेंट में, ठीक है।
ऐप डाउनलोड करना, द्रोण स्कूल का ऐप डाउनलोड करने के बाद आपको जाना है स्टोर सेक्शन में। स्टोर सेक्शन में आप देखोगे कि यहाँ पे नवोदय विद्यालय का बैच चल रहा है, sainik school का बैच चल रहा है, नवोदय विद्यालय के लिए 50 मॉडल पेपर की सीरीज भी है एंड मॉक टेस्ट की भी सीरीज है। तो ऐप डाउनलोड करोगे तो इस तरह से अगर आप डेमो वगैरह देखना चाहते हो तो किसी भी किसी भी आप कंटेंट पे क्लिक करके, यानी किसी भी बैच पे क्लिक करके, किसी भी कोर्स पे क्लिक करके आप कंटेंट में जा सकते हो और डेमो वहां पे कुछ फ्री कंटेंट है तो आप उसको देख सकते हो। फिफ्टी मॉडल पेपर की सीरीज है नवोदय विद्यालय के लिए एंड टेन मॉक टेस्ट भी यहाँ पे आपको ऐप में लिस्टेड मिल जाएंगे। sainik school का भी कोर्स एक बार देखना मत भूलना। जो भी फ्री कंटेंट है कम से कम उसको तो यूज करो, डाउनलोड करो ऐप और अभी जा करके हमें फाइव स्टार की रेटिंग दे देना। फिलहाल ऐप को डाउनलोड करो और इसमें इसको एक बार देखो तो सही कि क्या क्या कंटेंट है और अपना तैयारी जो है, चाहे आप sainik school की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप नवोदय विद्यालय की तैयारी करो, तैयारी अभी अभी से स्टार्ट कर दो, ज्यादा समय नहीं है अपने पास। चलो फिर मिलते हैं आपसे इसी तरह के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, धन्यवाद।